क्या हम एक rlwl या remote location waiting list ticket के साथ ट्रेन में yatra kar sakte hain? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha® में। आज के इस वीडियो में जानेंगे क्या हम एक rlwl या remote location waiting list ticket के साथ ट्रेन में yatra kar sakte hain। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि जब पैसेंजर्स एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket को बुक कर लेते हैं और दोस्तों अक्सर उनका ये एक सवाल होता है कि क्या वो एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket के साथ ट्रेन में yatra kar sakte hain या नहीं। देखिए, अगर किसी पैसेंजर ने एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket को बुक कर रखा है और दोस्तों अगर वह ticket कंफर्म नहीं होता है, ऐसे में वो ticket ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाता है। इसका मतलब है कि अगर किसी पैसेंजर ने एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket को बुक कर रखा है तो दोस्तों वो ट्रेन में yatra तभी कर सकता है जब वो ticket कंफर्म हुआ हो, क्योंकि अगर वो ticket कंफर्म नहीं होता है तो वो ticket ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाता है। तो दोस्तों सिंपली अगर आपने एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket को बुक कर रखा है और वो ticket कंफर्म नहीं होता है तो ऐसे में आप ट्रेन में yatra नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जाना क्या हम एक ऑनलाइन rlwl या remote location waiting list ticket के साथ ट्रेन में yatra kar sakte hain या नहीं। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।